अगर आप अपने Instagram में business account को remove करना चाहते हैं, normal personal account को वापस use करना चाहते हैं, तो आप कैसे अपने business account को remove कर सकते हैं, यहाँ पर मैं आपको बताऊंगा, तो विडियो ध्यान से देखती रहिए, सबसे पहले Instagram की application को open कर लीजिये, और यहाँ आपको three lines नजर आ जाएंगी, अब आपको यहाँ पर आना है settings में, ठीक है, settings open करते साथ ही आपको, यहाँ पर नीचे से fourth number पर आपको दिख जाएगा account, तो account आपको open कर लेना है, अब आपको यहाँ पर scroll करना है बिलकुल नीचे, तो बिलकुल नीचे आपको यहाँ पर second, last number पर दिखता है, switch account type, यह अगर आप old version यूज़ कर रहे होंगे, तो यहाँ पर आपको देखिए, इस पर click करने के बाद, यह दोनों option, पहले ही नजर आ जाएंगे, अगर आप older version यूज़ कर रहे हैं तो, तो आपको simply business account को remove करने के लिए, switch to personal account पर click करना है, ठीक है, तो इस पर आप click कर दीजिए, और यहाँ पर switch to personal account पर click कर दीजिए, switch to personal account अब यह switch हो गया है personal account में, ठीक है, देखिए, यह normal personal account हो चुका है, अगर आपको वापसे करना है, तो आपको same method follow करना है, यहाँ पर जाना है, settings में जाना है, और accounts में जाना है, और यहाँ पर नीचे आना है, switch to professional account पर click करना है, continue, continue, continue कर देना है, और आपका जो भी, यहाँ पर आप जो भी stream में काम करते हैं, तो, मेरा है digital creator, तो done कर देता हूँ, हो रहा है, और इसके बाद loading होते साथ ही, यहाँ पर इसे next करना है, और इसे, don't, आप पर contact info मत use कीजिए, तो यहाँ पर don't use my contact info पर click कीजिए, और skip कर दीजिए, ठीक है, तो यह हो चुका है आपका business account, तो अगर आपको फीडियो पसंद आई हो, पर आपको सब्सक्राइब कर दे,